नमस्कार दोस्तों, INC TV पर आपका स्वागत है। मैं हूं भूपेंद्र नारायण सिंह। पंजाब विधानसभा चुनाव की यात्रा पर हैं और इस वक्त हम बात करेंगे जो धूरी से कांग्रेस के विधायक हैं गोल्डी जी, और काफ़ी युवा हैं, तकरीबन 40 साल के हैं और छात्र राजनीति से इन्होंने राजनीति शुरू की और अब विधानसभा चुनाव में देखते हैं कि कैसी ये जो पंजाब की ज़मीनी राजनीतिक ज़मीन है उस पर इनकी क्या पैनी नज़र है। तो धूरी से आप आते हैं, ओवरऑल माहौल क्या दिख रहा है?
सबसे पहले धन्यवाद भूपेंद्र जी, आपने अपना कीमती समय मेरे को लोगों को रूबरू करने के लिए दिया। तो आज जो आपने बात की, ओवरऑल बात ऐसी है कि सबसे पहले तो मेरे जैसे युवाओं को मौका देने के लिए सिर्फ एक ही पार्टी है, वो है कांग्रेस। जो यूनिवर्सिटी से निकले हुए शातिर नेता हैं, उनको सिर्फ कांग्रेस ने ही मौका दिया। तो यहाँ पे यूथ जाएगा तो सभी यानी कि पूरा सिनेरियो जो पंजाब का युवा का बनेगा तो वो उसी पार्टी के साथ बनेगा ना जो उनके रिप्रेजेंटेटिव को आगे प्रमोट करती है।
आप जिस इलाके से आते हैं उस इलाके में ये कहा जाता है कि आम आदमी पार्टी का प्रभाव है और लगता है कि भगवंत मान आपके खिलाफ चुनाव लड़ने वाले हैं।
हाँ बिल्कुल, 2017 में भी काफ़ी प्रभाव था इनका, लेकिन <laughs> सीट निकली तो भगवंत मान जी आ, मेरे खिलाफ लड़ेंगे।
मैंने 2017 के उसको डाटा को ही लेके देखा था कि ढेर सारे विधायक थे उनके, अब वो पता नहीं कहाँ गए, मुझे उस पर आप ज़्यादा टिप्पणी कर सकते हैं।
हाँ जी, हाँ बिल्कुल। देखो, सबसे पहले क्या होता है कि हम एक फैमिली हैं, पार्टी एक फैमिली होती है, ठीक है ना। जब आप अपनी फैमिली को संभाल नहीं सकते तो आप पंजाब को संभालने की बात करते हो। आपके चार सांसद थे, कहाँ हैं वो? आपके एम एल एज थे, कहाँ हैं वो? ठीक है ना। और आप बात करते हो delhi मॉडल की, तो दो टर्म एक ही आपका अभी जो मेंबर पार्लियामेंट है वो भगवंत मान है, उनको लगातार दो बार पंजाब के लोगों ने जिताया, ठीक है ना। आप ऐसे क्यों नहीं करते कि संगरूर मॉडल उठाया जाए, संगरूर को पंजाब में दिखाया जाए कि भगवंत मान ने क्या काम किया है। आप delhi को क्यों उठा रहे हैं? आपके पास रहे हैं ना दस साल आपके पास, आपने कोरोना में क्या काम किया? आपने कहीं कोई स्टेडियम बनाया हो, कहीं कोई छोटा मोटा कोई ग्राउंड बनाया हो, आपने वो आ, क्या कहते हैं मोहल्ला क्लिनिक, आपने किसी गांव में कोई क्लिनिक बनाया हो, आपने एजुकेशन के क्षेत्र में कोई काम किया हो, कोई एक।
पर वो चुटकुले तो सुनाते हैं,
हाँ बस वही एक ही उनमें दो चीज़ें हैं उनमें, आपको पता है क्या क्या है, ठीक है ना। वो नशा मुक्त भी करना चाहते हैं ना, आपको पता है।
उस पर बात नहीं करेंगे क्योंकि अब वो उस पर हम नहीं बात करना चाह रहे हैं, लेकिन
हाँ हाँ, वो नशा सारा खुद ही कंज्यूम करके नशा खत्म करने की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो वैसा सीएम क्या करेंगे? हमारे सीएम थे ये एक सौ ग्यारह दिन उन्होंने काम किया, सिर्फ रात को एक डेढ़ घंटा सो रहे थे वो। इतने यानी कि जो उम्दा काम किए हैं अभी लास्ट टाइम में, तो उसकी एग्जाम्पल आप कहाँ पे ये मैच नहीं कर पाएंगे कभी, ठीक है ना। आज
मैं इसलिए बोला कि उस मुद्दे पे बात नहीं करेंगे क्योंकि उन्होंने कहा था, उन्होंने कसम कसम खाई थी कि वो मदिरा का सेवन नहीं करेंगे। अब संगरूर के लोग ये बता सकते हैं क्योंकि बीच बीच में खबरें आती हैं कि मदिरा का कभी सेवन नहीं करते हैं, <laughs> ये आप लोग बेहतर बता सकते हैं। लेकिन जिस तरह से खबरों में आ रहा है कि वो मुख्यमंत्री होंगे पंजाब के, क्या क्या काम किया उन्होंने संगरूर ज़िले को, ये लोग जानना भी चाह रहे हैं क्योंकि खबरें ऐसी भी आ रही हैं कि मान साहब कभी नज़र आते नहीं।
भैया उनके अगर उनसे पूछो ना कि आपने क्या किया, तो वो वो कहते हैं कि हमने सांसद में मुद्दे उठाए। लेकिन अगर उनसे पूछो कि आप यहाँ पे क्यों किसी सुख दुख में या किसी स्कूल के फंक्शन में या किसी ग्राउंड में या कभी सड़कों पे आप दिखे ही नहीं, कोरोना के टाइम आप दिखे नहीं, आप कहाँ थे, तो वो यही चीज़ बोलते हैं कि हम तो यार सांसद में। मैंने उनसे पूछा कि यार तीन सौ पैंसठ दिन सांसद चलती रहती है, ठीक है ना, तो उन्होंने कुछ किए ही नहीं। तभी तो मैं बोल रहा हूँ कि delhi मॉडल को छोड़ के उनको संगरूर मॉडल दिखाना चाहिए कि उन्होंने क्या किया। संगरूर मॉडल ने कांग्रेस ने काम किया।
चलिए, मैं अब जानना चाह रहा हूं कि दलबीर सिंह गोल्डी ने क्या किया।
हाँ बिल्कुल, मेरे 74 विलेजेस हैं, 57 में वॉलीबॉल ग्राउंड मैंने बनाए हैं अभी 2017 के बाद।
वो इसलिए क्योंकि पंजाब खेलों में जाना जाता है।
बिल्कुल, और मैं खुद भी एक स्पोर्ट्समैन हूँ। दो ट्रैक हमने ऐसे तैयार किए हैं यहाँ पे, जैसे भर्ती होती है, आप फौज में जाना चाहते हो, आप पुलिस में जाना चाहते हो, उन नौजवानों के लिए सेंडर ट्रैक बनाए हैं मैंने दो, ताकि उन एक हमारी यूनिवर्सिटी कॉलेज था, वहाँ पे डेढ़ सौ स्टूडेंट था और वो सिर्फ बीए वहाँ पे पढ़ाई जाती थी।
बहुत अच्छा।
आज वहाँ पे सिर्फ तीन साल में अठारह सौ प्लस स्टूडेंट हैं और सारे कोर्सेज उस यूनिवर्सिटी में हैं, ठीक है ना। पूरे के पूरे जितने मेरे स्कूल्स हैं प्राइमरी, अगर आप media को वहाँ पे लेके आना चाहते हो तो मोस्ट welcome, आपको सारे स्कूल स्मार्ट स्कूल मिलेंगे। और सात स्कूल हमने अपग्रेड किए हैं इस लास्ट टेन्योर में। और ये सारी चीज़ें मैं कैसे कर पाया, क्योंकि मैं युवा हूँ, मैं मेरा जो पूरा करियर है, मेरे को मेरे पेरेंट्स ने चंडीगढ़ भेजना भेजा पढ़ाई के लिए, तो मैं एजुकेशन पे इसलिए काम किया, स्पोर्ट्स पे मैंने काम किया।
शायद इसीलिए पंजाब जो है ये एजुकेशन के मामले में एक पिछले साल डाटा आया था कि नंबर वन था स्कूल में, जब मिस्टर विजेंद्र सिंगला जो थे उस वक्त वो शिक्षा मंत्री थे।
हाँ नंबर हाँ बिल्कुल, आ, हमारा नंबर वन इसीलिए आ, आ, आया क्योंकि बहुत उम्दा काम किए हैं हमारी पार्टी ने उस पर। देखो, एक सिस्टम जब बिगड़ जाता है उसको ठीक करने में थोड़ा टाइम तो ज़रूर लगता है, और हमने पूरे पाँच साल इस चीज़ पे लगाए हैं। और अभी आप अगर दो हज़ार सतारह की पहले कोई फ़ोटो देखोगे तो आज आप स्कूलों की फ़ोटो देखोगे तो आपको बिल्कुल क्लियर नज़र आएगा कि कितना पहले से बेहतर हो चुके हैं। और ये नेगेटिव जो पार्टी है ना, आम आदमी पार्टी, ये नेगेटिव थिंकिंग है, ठीक है ना, ये लड़ाना चाहती है, कभी धर्म पे लड़ाती है, ठीक है ना, कभी कुछ करती है, और delhi में कुछ नहीं करना। मैं मैं पूछना चाहता हूँ कि किस kisan का बिजली का बिल इन्होंने delhi में फ्री किया? एक भी kisan का नाम बता दें, एक भी kisan का।
फिर ये बोलते हैं कि हमने विमेंस को, हमारी बहनों को, हमारे जो 18 साल के प्लस है उनको हज़ार रुपया ये पेंशन देंगे। एक भी महिला मेरे को delhi में दिखा दें कि जिन्होंने एक हज़ार रुपया इन्होंने पेंशन दी हो, ठीक है ना। सारा काम तो कांग्रेस पार्टी की जब शीला दीक्षित थे, जितने भी फ्लाईओवर्स बने हैं वो सारी चीज़ों को ये पेंट पूंट करके यानी कि उनको उन, उन उसी चीज़ को अपना बना के दिखा रहे हैं। कितने बंदों ने इनकी पोल खोली है मोहल्ला क्लिनिक के लिए।
नहीं, मैं उसी बात पे आ रहा हूँ। देखिए, आज delhi में कोरोना का ग्राफ किस तरह से बढ़ रहा है, लोग बीमार हैं, अस्पतालों की पूरी तरह से व्यवस्था नहीं है और ये आरटीआई में आया है।
हम्म।
इसके अलावा मुख्यमंत्री केजरीवाल पॉजिटिव होते हैं, फिर नेगेटिव होते हैं और तुरंत दौरा करने आ जाते हैं और वो पहले व्यक्ति हैं जो delhi को छोड़कर यहाँ आते हैं और इलेक्शन कमीशन का नोटिस भी ले जाते हैं।
बिल्कुल, ये मैं तो कहता हूँ कि सबसे बड़े अगर ड्रामेबाज का खिताब किसी को मिलना चाहिए ना तो वो इनको मिलना चाहिए, ठीक है ना। पहले ये बोलते थे कि मैंने कोई वीआईपी सिक्योरिटी नहीं लेनी, मेरे को कोई सरकारी बंगला नहीं चाहिए। एक भी चीज़ पे ये मेरे को बताओ कि ये खरे उतरे हैं एक भी चीज़ पे। आप बताओ कि जिनकी सरकार आने वाली है, ये बोलते हैं कि हम हमारी तो सौ सीटें आ रही हैं, जिनकी सरकार आने वाली है भाई साहब उनके दस एमएलए छोड़ के जाएंगे एक डेढ़ महीना पहले, ठीक है ना। उनके चार सांसद कहाँ पे हैं?
और इल्ज़ाम भी गोल्डी साहब, इल्ज़ाम भी पार्टी पर लगातार लग रहे हैं, राघव चड्ढा पर भी लग रहे हैं और लोगों ने जो आम आदमी पार्टी के फाउंडर मेंबर हैं, जो अच्छे ओहदे पर हैं, उन लोगों ने पार्टी पर बोला कि अटैची लेकर इन लोगों ने लोगों को टिकटें दी है।
हाँ। मैं दो आ, मेरे सीनियर, मेरे यूनिवर्सिटी के सीनियर, एक मोहाली से टिकट मांग रहे थे, खरड़ में टिकट मांग रहे थे, युवा नेता मेरे जो यूनिवर्सिटी में, और इलेक्टेड प्रेसिडेंट थे वो, जैसे मैं हूँ, आम आदमी पार्टी से टिकट मांग रहे थे।
आम आम आदमी पार्टी के लिए टिकट मांग रहे थे।
एक ही दिन में, एक दिन आप पहले शाम को ज्वाइन किया, जैसे आज हम ज्वाइन कर लें, कल सुबह आपको हम टिकट दे दें, तो आप बताओ कि ये खरीदो फरोख्त नहीं है और क्या है। मेरे को ये बताओ कि यार इनके पास कैसा वो परफ्यूम है, क्या इतर है इनके पास कि आप पहले अकाली दल में हो, आज आप पे छिड़क दिया, आप बिल्कुल पवित्र हो गए और आप आम आदमी के बंदे हो गए। क्या है इनके पास?
वो इस वो वो इसलिए कि, कि ढेर सारे एमएलए छोड़ के चले गए।
हाँ हाँ बिल्कुल,
तो INC TV से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आपके इलाके में आकर ये जो आप काम गिनाए हैं ज़रूर देखेंगे, उसकी तहकीकात करेंगे।
बहुत अच्छे से।
फ़िलहाल फ़िलहाल इतना ही। आप देखते रहिए INC TV। नमस्कार।